ऐसा बच्चा अक्सर पूछता है कि सर आने वाले एग्जाम्स कौन पास करेंगे, हम लोग ऐसा क्या करें कि आने वाले एग्जाम्स को हम लोग क्लियर कर जाए सीए के। तो देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ, आने वाला एग्जाम्स जो है वो वो व्यक्ति पास करेगा, वो वो बच्चा पास करेगा जो ज़्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करेगा। वो ज़्यादा रिजल्ट्स के बारे में मत सोचिए। देखो रिजल्ट जो आने वाला है वो आपके मेहनत का फल होने वाला है। आप कितने घंटे पढ़ते हो, आप कैसा पढ़ते हो, आप कितने कंसेप्चुअली पढ़ते हो, आपने कितने एफर्ट्स जेन्युइनली दिए पास होने के लिए, आपने टेस्ट सीरीज दिया है या नहीं दिया है, रिवीजन कितना किया है, ये सब बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है आपका रिजल्ट। अब मैं आपको एक बात बताऊं, क्या अक्सर बच्चा ऐसा होता है जो केवल और केवल सिर्फ है ना रिजल्ट्स के बारे में सोचता है कि अगर मैं फेल हो गया तो मैं क्या करूंगा, अगर ऐसा हो गया तो वो क्या सोचेंगे, लोग क्या सोचेंगे, मेरे पड़ोस वाले क्या बोलेंगे, मेरे रिलेटिव्स क्या बोलेंगे। अरे भाई साहब जिसको जो बोलना है बोलो, और आप क्या जब्बू के इक्का हो क्या बेटा जो आपके बारे में ये लोग बात करेंगे, है ना। तो आप समझिए बात को, किसी को किसी दुनियादारी को कोई किसी को लेना देना नहीं है, आपको आपके रिजल्ट से आपको और आपके परिवार वालों को लेना देना है सब। तो आपका जो फोकस होना चाहिए ना वो होना चाहिए कि कितने मैं रिविजन्स करूं। आपको टेंशन होना चाहिए उन बातों का, रिविजन्स को लेके, एमटीपी को लेके कि क्या मैं रिसोर्सेज कवर कर पाऊंगा, क्या मैं क्वेश्चंस कर पाऊंगा, उसको लेके। और आप टेंशन किस बात का लेते हैं कि मेरा रिजल्ट नहीं आया तो क्या होगा, फेवर में नहीं आया तो क्या होगा। आप सच देखो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये थॉट आपके माइंड में आएगा नहीं, लेकिन वो थॉट आपको इतना ओवरकम नहीं कर जाना चाहिए कि आप अपनी तैयारी ही नहीं कर पा रहे, आप अपनी एग्जाम्स के प्रिपरेशन ही नहीं कर पा रहे। और जैसे जैसे एग्जाम पास में आएंगे ना बेटा, ये जो थॉट्स है इसका फ्लो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। लाइक लिटरली इस ज्यादा आप ओवर थिंकिंग करोगे, बहुत सी कोई कोई सब्जेक्ट पढ़े हुए रहेंगे, आपको एक आधा क्वेश्चन नहीं आया या आपको थॉट में डाल देगा ये मुझे आता है कि नहीं आता है चैप्टर, है ना, या ये मैंने पढ़ा हूं कि नहीं पढ़ा हूं, ऐसा मल्टीपल थॉट्स आपके माइंड में आने वाले हैं। मैं आप सभी लोगों को बता दूं, प्लीज इन थॉट्स को कंट्रोल करके रखिए। नो डाउट देखो आप इसको रोक नहीं सकते, अपन ह्यूमन नेचर है, वो आने ही वाले हैं थॉट, लेकिन उसको इतना हावी मत होने दीजिए कि आप अपनी पढ़ाई नहीं कर पा रहे हो। मैं ऐसा अक्सर बच्चे मुझे मैसेज डालते हैं, सर मेरी एक एक हफ्ते से पढ़ाई नहीं हो रही है। वो इसलिए नहीं हो रही है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हो। मत करिए इतना, मत सोचो रिजल्ट के बारे में, जो आने वाला है वो आने वाला है। आप बस अपने हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स दीजिए। बाद में आपको ये नहीं होना चाहिए काश यार मैं मेहनत कर लिया होता ना तो आज मैं क्लियर कर गया होता। ये काश शब्द आपको बाद में नहीं आना चाहिए, बाद में आपको रिग्रेट फील नहीं होना चाहिए अपने एग्जाम्स को लेके। तो इसलिए राइट नाउ ये सही समय है जहाँ पे आप अभी राइट अमाउंट ऑफ एफर्ट्स डाल के आप पढ़ाई कीजिए, अच्छे से पढ़िए, तबीयत से पढ़िए। जो दो चार कुछ टॉपिक्स हो सकता है किसी के कम ज़्यादा प्रिपेयर हुए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप उसको इजीली कवर कर सकते हैं। अभी काफ़ी समय है, अगर इंटर की एग्जाम्स की बात करूँ, फाउंडेशन की एग्जाम्स की बात करूँ, तो जनवरी में एग्जाम्स है, अभी लिटरली ढाई महीना आपके पास है। आप अपना बेस्ट एफर्ट्स दे सकते हैं और अच्छे से पढ़ सकते हैं और आने वाले एग्जाम में लिटरली फोड़ सकते हैं। बस आपको सही समय है बेटा, अगर आपने अभी से शुरुआत नहीं की, अगर आपने अभी से नहीं पढ़ा तो फिर, फिर बाद में मुश्किल हो सकती है, ठीक है।
तो अच्छे से पढ़िए और अगर आप चैनल पे नए बेटा तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा। Thank you so much, bye bye, take care.